नमस्कार, आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Election Cafe. इस खास बातचीत में आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान की, और राजस्थान में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार और एनडीटीवी के जानकार, राजस्थान जानकार नीरज शर्मा जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार, बहुत बहुत आपका अश्विन जी।
सर, आज तो बात हमारी हो रही होने वाली है Bellwethers Seats को लेकर, लेकिन उससे पहले आज राजस्थान में सीटों का नाम कर, मतलब नाम जारी हुआ, भाजपा ने जारी किया है। तो भाजपा और कांग्रेस की बात करें तो भाजपा ने एक सौ बयासी और कांग्रेस ने एक सौ छप्पन लोगों का जारी कर दिया है। अभी तक की लिस्ट के हिसाब से सर क्या लग रहा है, किसका पल्ला भारी भारी दिख रहा है आपको अभी तक?
देखिए, पलटा तो क्या, अभी चुनावी मशक्कत के अंदर दोनों पार्टियां जुटी हुई हैं, तो अभी तो शह मात का खेल जैसा माहौल नज़र आ रहा है।
हम्म।
कांग्रेस जो है वो अपनी सूचियां जारी कर रही है, BJP अपनी सूचियां जारी कर रही है, लेकिन बड़ी चौंकाने वाली बात यह अभी तक छः मंत्रियों के जो टिकट हैं वो कांग्रेस के अंदर फाइनल नहीं हो पाए इस इस सूची के बावजूद, जिसमें शांति धारीवाल हैं, महेश जोशी हैं और साथ ही जाहिदा खान जो हैं वो जाहिदा हैं।
हम्म। नहीं हम्म। हम्म।
बहुत सारे ऐसे मंत्री हैं जो कि चाह रहे थे टिकट मिल जाए, उनको टिकट अभी तक नहीं मिल पाए हैं। हेमाराम चौधरी ने कह दिया था कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, लालचंद कटारिया ने कह दिया था चुनाव नहीं लड़ना चाहता, उनके भी अभी तक टिकट फाइनल नहीं हुए, पार्टी ने कोई रुख नहीं अपनाया है।
हम्म।
तो इस तरीके से ये छः, तो एक डॉक्टर सुभाष गर्ग हैं जो कि आरएलडी से पिछली बार जीत करके आए थे, तो गठबंधन को लेकर के शायद अभी तक ये तय नहीं हो पाया गठबंधन का उम्मीदवार खड़ा होगा नहीं होगा, तो उनको टिकट नहीं दे पाए।
हम्म। गठबंधन की बात हो रही थी, वो फाइनल हुआ है क्या अभी तक कुछ?
देखिए, वो जो इंडिया इन्होंने जो अलायंस बनाया गठबंधन, इसके तहत सीटें दी जानी थी, लेकिन उन पार्टियों को केंद्र के अंदर तो गठबंधन के अंदर रख रही है कांग्रेस पार्टी, लेकिन राज्य के अंदर रखने में चौंक रही है, क्योंकि अगर इनकी शेयरिंग हो गई तो बड़ा नुकसान हो सकता है, सत्ता किसके हाथ में रहेगी।
हम्म।
तो ये एक बड़ी, और उनको फिर क्या है, लाइबिलिटी बन जाती है, उनको मंत्री बनाना पड़ता है।
ये यही लाइबिलिटी। और यही बात हम कल भी कर रहे थे एमपी में भी कि किस तरीके से इंडिया अलायंस की जो पार्टीज है वो कांग्रेस को ही डेंट पहुंचा रही है, लेकिन कांग्रेस ने उन्हें अलायंस में नहीं रखा है। सर, एक सवाल ये है कि जो भाजपा की आज की लिस्ट आई है उसमें कुछ बड़े चेहरे आपको नजर आए, जैसे कि टोंक में जो पूर्व विधायक है जिन्होंने पहले वो जीत चुके हैं उनको दिया, यूसुफ खान को नहीं दिया है। उसी तरीके से नटवर लाल के शायद सुपुत्र या उनके किसी परिवार को दिया है। ऐसे कुछ नाम आपको याद है जो इस बार के महत्वपूर्ण नाम है?
देखिए, नटवर सिंह के बेटे जगत सिंह को टिकट जो है वो दिया गया है।
हम्म।
प्रभुलाल सैनी पूर्व BJP वसुंधरा सरकार में कृषि मंत्री रहे थे, उन्हें टिकट दे दिया गया है उन्हें, लेकिन इस बार है ना हिंडौली से जो है उम्मीदवार बनाया गया है।
हम्म। हम्म।
हमेशा वो बारह अंता से चुनाव लड़ते हैं, तो अंता से टिकट नहीं दिया गया है।
हम्म।
इसी तरीके से अन्य जो उम्मीदवार हैं उनके अंदर बहुत सारे ऐसे उम्मीदवार हैं, उनके जो जगह है वो जगह या तो बदली गई है, पुराने चेहरों को जगह दी गई है, अजय सिंह किलक जो है उनको जगह दी गई है। अगर टोंक की बात करें, टोंक के अंदर भी अपने जो उम्मीदवार हैं अजीत सिंह मेहता को BJP ने बनाया है। मेहता वहाँ पर बड़े अच्छी पोजीशन में संगठनात्मक रूप से रहे, पूर्व विधायक को भी मौका दिया गया। दूसरी ओर जो जिलाध्यक्ष है उनको मौका दिया गया।
सचिन पायलट के सामने एक मजबूत और कद्दावर नेता BJP को उतारना था, अपने संगठन के आदमी को ला करके। ये वास्तव में BJP ने बताने की कोशिश की है कि वो मुकाबला जो है कड़ा नेक टू नेक फाइट करना चाहते हैं, तो सचिन पायलट के लिए भी कहीं ना कहीं चुनौती होगी ये।
हाँ। जो सरदारपुर वाली सीट है जहाँ से मुख्यमंत्री के खिलाफ उतारा, वो भी कैंडिडेट बताते हैं काफ़ी दमदार है।
और
बताया जा रहा है कि जो सात लिस्ट बनी थी इस सरदारपुर सीट के लिए, उसमें से इनका नाम सबसे आगे चल रहा था।
देखिए, नाम जो है राठौड़ का बात करें अगर हम, तो कद्दावर जो चेहरे हैं उनको तो BJP ने जगह दी, साथ ही संगठनात्मक रूप से भी ये देखा कि कौन से मजबूत चेहरे हो सकते हैं जो कि मजबूत दावेदारी पेश कर सकते हैं सामने वाले कैंडिडेट के लिए। और जब सीएम अशोक गहलोत की बात होती है तो खुद उन्नीस सौ अट्ठानवे से लगातार जो है जीत का सिलसिला बरकरार रखे हुए हैं, पांच बार के विधायक, पांच बार सांसद भी रह चुके हैं, केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, पीसीसी चीफ रह चुके हैं, राष्ट्रीय महासचिव संगठन रह चुके हैं।
हम्म।
और यहाँ तक कि कांग्रेस में ये भी कहा जा रहा था कि अशोक गहलोत प्रधानमंत्री पद के कैंडिडेट भी हो सकते हैं। तो इस तरह की बातें थी, तो मजबूत कैंडिडेट जो है वो सामने उतारना पड़ता है, तभी फाइट होती है।
हाँ।
अब जैसे वसुंधरा राजे हैं, वो झालरापाटन से अपना चुनाव लड़ रही हैं, उनका भी नामांकन भी होने वाला है वसुंधरा का।
हम्म। हाँ।
वसुंधरा राजे जो हैं वो इस लेवल पर एक उनका मजबूत कैंडिडेट कैंडिडेचर उस क्षेत्र के अंदर है कि उनके सामने कोई आदमी चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं जुटा पाता। मानवेंद्र सिंह जो हैं उनका टिकट इस बार बदल दिया गया, उनकी सीट बदल दी गई।
हाँ।
वसुंधरा के सामने पिछली बार चुनाव लड़ा था उन्होंने, लेकिन अब की बार सिवाना जैसी सेफ सीट उनको दे दी गई राजपूत वोट बैंक को प्रभावित करने के लिए या साधने के लिए। तो ऐसे बहुत सारी जगह हैं जहाँ पर समीकरण बदलने की कोशिश की गई है, लेकिन अभी भी कई ऐसी जगह हैं जहाँ पर पेच फंसे हुए हैं और आगामी समय के अंदर जो लिस्ट है धीरे धीरे अब जारी होंगी।
हम्म।
अब पूरे उम्मीदवार करने एक सौ बयासी जो है अभी तक BJP जारी कर चुकी है। पहले 124 कैंडिडेट्स को BJP दो सूचियों के अंदर उतार चुकी थी और आज अट्ठावन जो कैंडिडेट हैं वो घोषित किए हैं। इसी तरीके से कांग्रेस पार्टी जो है वो भी एक सौ छप्पन अभी तक उतार चुकी है। पहली लिस्ट के अंदर कांग्रेस पार्टी ने 33 लोगों को उतारा था, फिर 43 लोगों को उतारा था उम्मीदवारों को, फिर 19 को उतारा, फिर छप्पन को उतारा और बाद में एक छोटी सी देर रात को सूची आई, उसमें पांच नाम दिए गए थे और अब फिर एक और लिस्ट की जो तैयारी है वो चल रही है।
हम्म। रात को जो लिस्ट आई है
तो कुल मिलाकर
उसमें बता रहे हैं बातचीत हो चुकी है, कुछ दिनों में आने वाली है, राइट?
देखिए अब ज़्यादा समय बचा नहीं है नामांकन करने का, और अगर ज़्यादा देरी हो जाएगी तो कहीं ऐसा नहीं है कि हाथ से चीज़ें फिसल गई, क्योंकि कैंडिडेट को चुनाव में तैयारी करने का भी वक्त चाहिए।
नामांकन के रिजल्ट।
नॉमिनेशन भरने के बाद में नॉमिनेशन में भी फार्म भरते हैं तो उसमें बहुत सारी कमी पेशी रह जाती है।
हम्म।
कोशिश करता है कैंडिडेट तमाम जानकारी जुटा ले, एक एक दो दो फॉर्म जो है, कई बार कैंडिडेट दो दो तीन तीन फॉर्म भी भरता है और उसको जमा कराता है।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें देखनी है, जाति समीकरण देखने हैं, क्षेत्र के समीकरण देखने, समय ज़्यादा बचा नहीं है।
हम्म। हाँ।
लेकिन कई सीटों पर जो उम्मीदवार हैं उनके चेहरे भी बदले गए हैं। खिलाड़ी लाल बैरवा सचिन पायलट खेमे के खास हुआ करते थे।
हाँ।
बाड़ी से जैसे एक विधायक थे उनका टिकट काटा गया तो उन्होंने छोड़ करके वो BJP के अंदर शामिल हो गए।
भाजपा में चले गए।
उनको टिकट भी मिल गया इस बार।
गिर-, गिरिराज सिंह मलिंगा, और उनको जो है टिकट भी दे दिया गया। और इसी तरीके से दूसरा जो कैंडिडेट था जसवंत गुर्जर, उनके धुर विरोधी, उनको भी ले जा करके और उन, उन्होंने बसपा का दामन थाम लिया।
हम्म।
इसी तरीके से बसेड़ी के अंदर खिलाड़ी लाल बैरवा की हम बात कर रहे थे, खिलाड़ी लाल बैरवा ने सचिन पायलट के खेमे के होने के कारण जब उनको टिकट नहीं दिया गया, नाराज़ होकर के एससी आयोग का पद जो है वो छोड़ दिया, इस्तीफा दे दिया।
छोड़ दिया।
तो ऐसी जो सीटें हैं यहाँ पर नाराज़गी सामने आ रही है। BJP में भी नाराज़गी सामने आ रही है। सांसद देवजी पटेल का सांचौर सीट से बड़ा विरोध हो रहा है, तीखा विरोध हो रहा है।
हाँ।
वहाँ पर उनके जो विरोधी हैं वो दानाराम और जीवाराम चौधरी, वो दोनों विरोध कर रहे हैं। तो ऐसी बहुत सारी
शुरुआत में दिव्या कुमारी का भी हुआ था, लेकिन बाद में शायद सुलझ गया था मामला।
देखिए, दिया कुमारी जो हैं वो जयपुर के पूर्व राज परिवार से आती हैं, वो पूर्व राज परिवार की प्रिंसेस कहलाती हैं।
हम्म।
सवाई माधोपुर से भी पहले जीत करके विधायक चुनाव में आई थी, साथ ही अभी राजसमंद से सांसद हैं वो, और अब उनको वापस से जयपुर लाया गया।
हम्म।
तो उन्होंने अपनी एक जो नामांकन रैली थी उस सभा के अंदर एक शानदार बात कही कि मैं जयपुर की बेटी हूँ और बेटी आप लोगों के बीच करवा चौथ के दिन आई है और कोई बेटी और बहन कुछ मांगती है तो उसको वो मिलता है।
हम्म। हम्म।
तो एक मार्मिक अपील उन्होंने की, महिलाओं से अपील की।
हम्म। मार्मिक हम्म।
तो ये निश्चित रूप से एक अच्छी,
मतलब देखना पड़ेगा कि चुनाव में कितना इस मार्मिक अपील का असर पड़ता है। अब आते हैं मेन मुद्दे पे, जिसका हम बातचीत करने वाले हैं, वो है Bellwethers सीटें। Bellwethers सीटें यानी कि वो सीटें जिसे जीतने वाले पार्टी की लगभग उसी पार्टी की सरकार बनती है। जैसे सर ने बताया, बेलवेदर का मतलब होता है भेड़िया चलाने वाला, राइट सर?
हाँ, भेड़ों को हाँकने वाला कह सकते हैं, रास्ता दिखाने वाला कह सकते हैं।
हाँकने वाला। तो जैसे रास्ता वो दिखाता है तो पता चल जाता है कि भेड़ों को इधर चलना है, उसी तरीके से ये सीटें रास्ता दिखाती हैं किस पार्टी की सरकार बनने वाली। सर एकदम एक्सपर्ट है राजस्थान के, इनको हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी का, हर एक कैंडिडेट का सब कुछ पता है। तो टोटल 9 सीटें हैं अगर बात करें पूरे राजस्थान में, जिसमें से दस, दो सीटें हैं जो 10 विधानसभा से करेक्ट प्रिडिक्ट कर रही हैं कि किसकी सरकार बनने वाली हैं। 8 विधानसभा की, मतलब 8 बार की एक सीट है, हाँ विधानसभा चुनाव में 8 की एक है, 7 विधानसभा चुनाव की 2 सीटें हैं और 6 विधानसभा की टोटल 4 सीटें, कुल मिला के 9 सीटें हैं।
विधानसभा चुनाव।
अगर हम इन सीटों पे मार्जिन की बात कर लें पिछले चुनाव में, तो 2% से 5% से जीत वाली जो 2 सीटें रहीं, 15% से जीतने वाली 5 सीटें रहीं, एक सीट 21% जीता गया और एक सीट 31% से, जो 31 जीता गया वो है सचिन पायलट की सीट। शुरुआत करते हैं सचिन पायलट से ही, क्योंकि उनके खिलाफ अजीत को उतारा गया, जो अजीत कांग्रेस BJP कैंडिडेट है, वो पहले विधायक रह चुके हैं, तो इस बार मामला बहुत कठिन हो गया वहाँ पे।
देखिए, संगठन के आदमी तो अजीत सिंह मेहता है ही और पूर्व में विधायक भी रह चुके हैं, ज़िले के अंदर उनका अच्छा होल्ड है।
हम्म।
कैडर के अंदर BJP के लिए कहा जाता है, BJP के कैडर के साथ आरएसएस का कैडर भी काम करता है, साथ साथ काम करते हैं।
हाँ।
और संगठन में जिस आदमी की मजबूत पकड़ होती है तो उसको आगे तवज्जो भी मिलनी चाहिए।
हम्म।
और ये पहले से तय माना जा रहा था कि अजीत सिंह मेहता को सचिन पायलट के सामने उम्मीदवार बनाया जा सकता है, क्योंकि वही उन्हें कड़ा मुकाबला दे सकते हैं। तो BJP की ओर से रणनीति पहले से सेट थी और ये कोई चौंकाने वाला नाम नहीं है, ये पहले से तय था। जो टोंक के रहने वाले लोग हैं उनको सभी को मालूम है ये बात।
मतलब आप ये देखिए कि टोंक की जो सीट है वो 7 बार 8 बार से सही सही बता रही है कि जो वहाँ जीतता है उसी की सरकार बनती है। तो अगर मामला इस बार मुकाबला रहा, कड़ा मुकाबला रहा, तो शायद कुछ और बदल सकता है।
आगे बात करते हैं, एक बेगुन और एक मांडल सीट है सर। इन सीटों पर जीत का जो प्रतिशत पिछली बार रहा बहुत कम रहा, मतलब एक सीट का जीरो दशमलव आठ प्रतिशत, एक सीट का चार दशमलव तीन, मतलब अगर वोटों में बात करें तो करीब एक में डेढ़ हज़ार, एक में आठ हज़ार। इन सीटों पर क्या लगता है, क्या माहौल है इस बार?
देखिए, राजस्थान के अंदर एक एक वोट जो होता है वो महत्वपूर्ण होता है। सीपी जोशी की बात करें तो कल्याण सिंह से केवल एक वोट से वो चुनाव हार गए थे, तो ऐसा भी नज़ारा राजस्थान के लोगों ने देखा है। और पिछला जो चुनाव था उसका टोटल अगर टर्नआउट की बात करें, वोटर्स की परसेंटेज की, कांग्रेस और BJP के अंदर जो मार्जिन था लगभग एक परसेंट के आसपास भी नहीं रहा था। तो ये स्थितियाँ थी। तो एक से डेढ़ परसेंट के अंदर सरकार बन जाती है, सरकार सरकार बिगड़ जाती है। ये ओवरऑल परसेंटेज देखते हैं तो ऐसी स्थिति बनती है। लेकिन अगर बात करें ये मांडल और बेगू सीट की, तो यहाँ पर जो BJP के और कांग्रेस के कैंडिडेट हैं बदल बदल करके लगातार यहाँ पर जीतते आए हैं। मांडल से रामलाल जाट जो हैं ये अपने यहाँ पर कैंडिडेट हैं और साथ ही दूसरी जो सीट है वहाँ से भी, तो कुल मिलाकर के कांग्रेस के जहाँ जहाँ अभी विधायक चुन करके आ रहे हैं तो वहाँ वहाँ पर सरकार जो है पूरे प्रदेश के अंदर कांग्रेस की बनाने में सफल रहे हैं। ये सभी नौ सीटें हैं ऐसी। सचिन पायलट जो हैं वो टोंक सीट से जो है वो विधायक चुन करके आए हैं।
विधायक
शांति धारीवाल कोटा उत्तर से चुन करके आए हैं। लेकिन शांति धारीवाल का टिकट इस बार जो है वो अभी तक अटका हुआ है, पसोपेश की स्थिति में, जबकि लगातार वो वहाँ से जीतते हुए आ रहे हैं।
अभी तक नहीं
तो ये चिंता की बात है कि धारीवाल जो है वो जब सत्ता की चाबी वाली सीट से आते हैं तो वहाँ शायद ये रिसर्च जो आपने और हमने बैठ के किया, ये पार्टी ने नहीं किया, क्या कारण रहा?
है। नहीं, वो शांति धारीवाल जी का बता दें मामला, तो वो थोड़ा मामला अलग है, क्योंकि वो जब राजस्थान में मीटिंग होने वाली थी तब वो उन्होंने बगावत की थी, जिसका शायद परिणाम देखने को मिल सकता है आने वाले दिनों में। सर ये अगर हम बात करें, आपने जैसे बोला अभी कि दो राज्यों, जो भी जैसे मध्य प्रदेश है वहाँ दो पार्टियों के बीच मुकाबला, वैसे ही राजस्थान है। जब भी दो पार्टियों के बीच मुकाबला होता है जिस भी स्टेट में, वहाँ क्लोज फाइट होती है, जिसका हमने एग्जाम्पल देखा एमपी में भी। और सीटें का डिफरेंस कुछ भी हो सकता है, लेकिन वोटों का डिफरेंस एक प्रतिशत या मामूली सा आठ दशमलव, पिछली बार एमपी की बात करें तो एक प्रतिशत भी नहीं था, वैसे राजस्थान में भी, लेकिन राजस्थान में सीटों का डिफरेंस था, एमपी में वही चौदह सीटों का डिफरेंस था। तो दो सीटों में जहां बाइपोलर मुकाबला, तो वहां थोड़ा कड़ा मामला तो होता ही है। सर एक सिविल लाइंस और एक नॉर्थ कोटा, नॉर्थ कोटा तो आपने बता दिया, सिविल लाइंस यहाँ पर मंत्री जी लड़ रहे हैं इस बार फिर से।
प्रताप सिंह खाचरियावास पहले परिवहन मंत्री रहे और अब खाद्य नागरिक आपूर्ति विभाग के मंत्री हैं, महकमा संभाल रहे हैं। बोल्ड नेता हैं, राजपूत नेता हैं, अपने आप को सूर्यवंशी कहते हैं, भगवान राज राम का वंशज कहते हैं, भैरव सिंह शेखावत के भतीजे हैं। प्रताप सिंह खाचरियावास का एक यहाँ पर मजबूत होल्ड है। उन्होंने क्योंकि पृथ्वीराज नगर के लिए एक बड़ा संघर्ष किया था और जयपुर की जनता के लिए संघर्ष किया था, तो उनका एक कहना अलग है कि मैं हिंदुत्व को ही मानता हूँ। लगातार वो गायों की पूजा करते हैं, उनको गुड़ खिलाते हैं, चारा पानी देते हैं। गहलोत खेमे में भी, पायलट खेमे में भी, दोनों खेमे में वो टच में रहते हैं।
सर जब जब झगड़ा हुआ था अगर आपको याद हो पिछले जब गहलोत और सचिन पायलट के बीच जो चल रहा था उसमें ये काफ़ी बयान में आ गए थे, काफ़ी क्या हुआ था, क्या ये लोग ये किस खेमे में माने जाते हैं, इनको किस खेमे में माना जाता है, न्यूट्रल माना जाता है या हाईकमान का सेवक माना जाता है, क्या माना जाता है इनको?
देखिए, ये पार्टी और हाईकमान जो है उनके साथ चलते हैं। सीएम अशोक गहलोत हैं, उनको अपना नेता मानते हैं, लेकिन सचिन पायलट से भी इनके बहुत अच्छे मधुर संबंध रहे हैं पहले, लेकिन आज शायद वैसे संबंध नहीं है, लेकिन इनकी बातचीत होती है, ऐसा खुद ये बताते हैं। तो इनका आना जाना पहले सचिन पायलट के काफ़ी था, आज भी टच में रहते हैं, लेकिन जो संबंध पहले थे बगावत, सचिन पायलट की बगावत से पहले, वैसे संबंध अब नहीं रहे हैं, ऐसा सभी जानते हैं। लेकिन कुल मिलाकर के ये प्रताप सिंह खाचरियावास है, इनके सामने अरुण चतुर्वेदी जो है BJP से वो खड़े होते थे सिविल लाइन क्षेत्र से, और पूर्व में वो भी एक बार वो विधायक रहे, एक बार ये रहे, तो ये जो सिलसिला जो है ये लगातार फिर दूसरी बार रहे, तो लगातार ये जो सिलसिला है चला आ रहा है। और इस बार प्रताप सिंह खाचरियावास जो है उनका साफ तौर पर ये कहना था कि हम पार्टी के साथ में रहेंगे, हम किसी दल विशेष के साथ में नहीं रहेंगे। और राहुल गांधी जी का नाम लिया था उन्होंने, राहुल गांधी जी जो कहते हैं, सोनिया गांधी जो कहती हैं, हम वो मान करके चलेंगे। तो पार्टी का मैसेज उन्होंने देने की कोशिश यहाँ पर की है।
मतलब खेमेबाजी नहीं करेंगे इस बार वो, जैसा कुछ समय पहले हुआ था, अब खेमेबाजी नहीं होगी राजस्थान में?
देखिए, कुछ नेता समझदार होते हैं, उनको पता लग जाता है कि सत्ता किसके पास जाने वाली है, सत्ता की चाबी किसके पास जाने वाली है, सीएम कौन बनने वाला है। तो ये विधायक जो होते हैं आसानी से पहचान लेते हैं कि किसके खेमे के कितने विधायक जीत करके आए, तो उसी से अंदाज़ा लग जाता है कि सीएम के लिए कौन मजबूत दावेदार होगा या क्या लॉबिंग चल रही है।
सर एक बात ये भी पूछना है, थोड़ा बता दीजिए कि अभी बात हुई कि जब फ्रैक्शन जो बना है पायलट गुट का अलग और गहलोत गुट, दोनों का दोनों गुट एक दूसरे का टिकट कटवाने में लगे रहे हैं, तो क्या उसका इम्पैक्ट आने वाले दिनों में दिखेगा इन सब सीटों पे भी जहाँ पे?
ये ऐसा आप जो कह रहे हैं ऐसा था, लेकिन अब जब चुनाव का वक्त आया तो आला कमान ने पूरी इनकी मीटिंग कराई, साथ में बिठाया और सीधे तौर पर एकता का मैसेज दिया, यूनिटी का मैसेज दिया।
अच्छा।
और गहलोत पायलट दोनों ने ये कहा कि हमने एक दूसरे के टिकट नहीं कटवाए हैं। सीएम गहलोत ने कहा मैंने सचिन पायलट का एक टिकट नहीं कटवाया, सचिन पायलट ने भी कहा मैंने भी गहलोत खेमे का एक टिकट नहीं कटवाया, यानी हम साथ हैं।
ओके।
यहाँ तक कि सीएम के जो ओएसडी हैं लोकेश शर्मा, वो सचिन पायलट से मुलाकात भी करने गए थे, लिस्ट लेकर के गए थे कि हम मुलाकात करने, बातचीत करने आए।
हम्म।
तो एक मैसेज देने की कोशिश की गई राजनीति के अंदर कि जो एक लंबे समय से जो एक खींचतान चली आ रही थी, जो खाई थी, उसको पाटने की कोशिश पार्टी की ओर से की गई, क्योंकि चुनाव जीतना है। और कांग्रेस आला कमान का मैसेज है कि जो लंबे समय से खाई चली आ रही है या खींचतान चली आ रही है, इसको ख़त्म करके चुनाव में सब एक हों, एकता का मैसेज दें। अशोक गहलोत अनुभवी नेता हैं, उनके अनुभव का लाभ लिया जाए। सचिन पायलट युवा हैं, उनकी एनर्जी और युवा शक्ति, जो युवा वोटर्स उनके साथ रहते हैं, उनको साधा जाए। गुजरों पे भी एक सचिन पायलट का बहुत अच्छा प्रभाव माना जाता है।
ये एक आखिरी ये है सर कि जो <clears throat> चार सीटें हैं जहाँ पे पिछले छः विधानसभा सीटों से पिछले छः विधानसभा चुनाव में वही चीज़ वही पार्टी जीतती है जो भी यहाँ पे विधायक बनता है जिस भी पार्टी की। ये एक सुजानगढ़, एक है देवली उनरिया, एक केकड़ी और सीहो, इनका क्या समीकरण लग रहा है इस बार?
देखिए, ये ये जो सीटें हैं सीधे तौर पर सुजानगढ़ जो सीट है, चूरू के अंदर सुजानगढ़ पड़ता है, और सुजानगढ़ से मास्टर भंवरलाल मेघवाल मंत्री थे गहलोत सरकार के अंदर और कद्दावर नेता रहे दलित समाज से, वो जब एक्सपायर हो गए, उनका निधन हो गया, तो उनके बेटे को उपचुनाव के अंदर लाया गया और चुनाव में उतार करके उनके बेटे को ये टिकट दिया गया, तो उनके बेटे मनोज मेघवाल जो है, मैंने मनोज कुमार मेघवाल, वो चुनाव जीत करके आए हैं और फिर से उनको जो है कैंडिडेट बनाया गया है।
हम्म। हम्म।
इसी तरीके से बात करें देवली उनियारा सीट से, तो यहाँ हरीशचंद्र मीणा जो कि सचिन पायलट खेमे से आते हैं, पूर्व डीजीपी रहे हैं राजस्थान पुलिस के, तो हरीशचंद्र मीणा यहाँ पर विधायक हैं और फिर से उनको टिकट दिया गया है। कांग्रेस से हैं। रघु शर्मा जो है वो केकड़ी से जो है जीत करके आए, गुजरात के प्रभारी, और राहुल राव निश्चित रूप से बड़े नेता हैं, ब्राह्मण चेहरा के चेहरे के रूप में गुजरात के अंदर उन्होंने प्रभारी की जिम्मेदारी संभाली पूरे गुजरात विधानसभा चुनाव के अंदर, और राजस्थान में मंत्री थे, चिकित्सा मंत्री थे, चिकित्सा मंत्री का पद छोड़ करके और गुजरात का प्रभारी बनाया गया, तो एक तरीके से उन्होंने पार्टी के लिए अपनी शहादत तो दी है, तो क्योंकि मंत्री पद गए इनके पास से और हरीश चौधरी के पास से, तो ये तो यहाँ पर आराम से चाहते तो मंत्री पद भोग सकते थे, लेकिन पार्टी ने संगठन का काम दिया कि आपको जाके जिम्मेदारी संभालनी है, तो निश्चित रूप से ये दर्ज किया जाता है।
बड़े नेता हैं कांग्रेस पार्टी के। हम्म। शहादत दी, हाँ। हम्म। मन भोग से। हम्म।
पार्टी हाईकमान की नज़र में सारी चीज़ें रहती हैं। शिव से अगर बात करें तो अमीन खान जो हैं, बाड़मेर के शिव के अंदर अमीन खान कांग्रेस के विधायक है, लगातार जीतते आ रहे हैं। उम्र हालांकि काफ़ी ज़्यादा हो गई, इस बार माना जा रहा था कि टिकट काटा जा सकता है, लेकिन उनको टिकट दिया गया। तो ये पूरे जो सियासी समीकरण है उनको देखते हुए दिया गया और ये मैसेज देने की कोशिश की गई है सरकार, कांग्रेस सरकार की ओर से कि जो हमारे विधायक के पुराने चेहरे, उनके खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी का माहौल नहीं है, इसीलिए पुराने चेहरों को ज़्यादातर उम्मीदवार बनाए।
हम्म।
दूसरा ये भी माना जा सकता है कि पुराने चेहरों को लाने में अशोक गहलोत की भी चली है, क्योंकि जो पुराने चेहरे हैं उनके करीबी उनको अच्छे से जानते हैं।
हम्म।
ये जीत करके यदि आते वापस से टिकट निकालते हैं, सीट निकालते हैं अपनी, तो सीएम गहलोत को फिर से फायदा।
कहा भी जा रहा था कि पायलट की गुट खेमे की कुछ सीटें कटी हैं, जैसे आप बता रहे हैं कि पुराने लोग वापस आए, इसका मतलब कि टिकट टिकट बंटवारे में पायलट की ज़्यादा चली है।
खिलाड़ी लाल बैरवा का जैसे टिकट कटा तो ये चौंकाने वाली बात तो नहीं थी, क्योंकि वो लगातार उनके बयान इस तरह के आ रहे थे, सीएम के खिलाफ, पार्टी के खिलाफ बयान दे रहे थे, तो उनका टिकट काटा गया।
हम्म।
तो जिन नेताओं में अस्थिरता देखी गई तो उनके टिकट कटे हैं।
हम्म।
इसी तरीके से अशोक गहलोत खेमे के भी अगर बात करें, शांति धारीवाल, महेश जोशी के टिकट जो हैं अभी तक अटके हुए हैं, कटे तो नहीं कहा जा सकता जब तक नहीं मिले, लेकिन अटके हैं।
हाँ।
Are are Tiwari का भी
लेकिन मैं मेरा, मेरा बस यही सवाल था, ये जो तीन नाम आपने लिए, क्योंकि वही तीन हैं जिन्होंने बगावत की थी, आपको क्या लगता है अंदर कुछ खबर लग रही है कि इनको मिलेगा नहीं मिलेगा, होल्ड पे रखा जाएगा?
देखिए, कांग्रेस हाईकमान इनको टिकट नहीं देना चाहती है, बार बार कह दिया गया है।
हाँ।
अब तक की जितनी भी सूची आई है, एक दो तीन चार पाँच तैंतीस तैंतालीस उन्नीस छप्पन पाँच, पाँचों सूची से नाम गायब है।
हम्म।
मैसेज साफ है, आपको अंतिम समय तक रगड़ा जाएगा, यानी कि खींचा जाएगा, उसके बाद देखा जाएगा जिसने कांग्रेस हाईकमान को आंख दिखाई पार्टी, अब उनको हाईकमान आंख दिखा रही है।
बदला लेने की कोशिश है?
लेकिन लेकिन बदला लेने की कोशिश नहीं कहा जा सकता इसको। राजनीति के अंदर सीधे तौर पर एक स्पष्ट मैसेज है, जो बात छन करके सामने आई थी कि सीएम गहलोत ने जब धारीवाल का नाम आगे बढ़ाया तो सोनिया गांधी जी ने तरुण गोगोई स्क्रीनिंग कमेटी की चेयरमैन जो है उनको कहा था कि क्या ये शांति धारीवाल के अलावा कोई नहीं है, तो उनके बेटे का नाम आगे किया गया, तो एक आध धारीवाल परिवार के अलावा और कोई नहीं है।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म।
तो ये साफ तौर पर मैसेज देने की कोशिश की गई कि आपने अच्छा नहीं किया था जब कांग्रेस हाईकमान ने मैसेज दिया था कि एक लाइन का प्रस्ताव पास हो, और उस टाइम आपने पैरेलल बैठक बुलाई 25 सितंबर 2022 को शांति धारीवाल के घर पर, मंत्री के घर पर, और विधायक जो सीएम आवास पर बैठक बुलाई गई थी कांग्रेस हाईकमान के निर्देश पर, उस बैठक के अंदर नहीं पहुंचे और उसके बाद में इस्तीफे सब लोगों ने दिए।
हम्म। हम्म।
एक लंबा राजनीतिक घटनाक्रम था, वो देखने को मिला था।
हम्म।
लेकिन कुल मिलाकर के जो सियासी घटनाक्रम चल रहा है, मैसेज देने की कोशिश है कि जो पार्टी हाईकमान के खिलाफ जाएगा उनको कहीं ना कहीं जो परिणाम है वो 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 भुगतने पड़ सकते हैं, ऐसा मैसेज अभी भी इसमें सकते हैं, इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि राजनीति में रातों रात, ये कहते हैं राजनीति राजनीति तारों की छाँव में चलती है, रातों रात क्या समीकरण बदल जाए, क्या हो जाए, इसलिए हमेशा कुछ परसेंट संभावना हमेशा बनी रहती है।
बाद में भुगतने पड़ेंगे, परिणाम भुगतना पड़ेगा। पर हाँ। कोई दुश्मन नहीं होता है, कोई दोस्त नहीं होता है। बनाइए। तो आज बात हुई हमारी ये नौ सीटों पर। ये Bellwether सीटें हैं, ध्यान रखिएगा, यहाँ जो जीतेगा उसी की पार्टी की सरकार बनती है, ऐसा माना जाता है। उम्मीद करते हैं ये सीटें कंटिन्यू रहें और सरकार जो भी पार्टी की बने, जो भी जीते वहाँ पे उसी की सरकार बने। आज के लिए बस इतना ही, कल मिलते हैं किसी और राज्य के साथ किसी और मुद्दे पे, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।